हेलो एवरीवन तो आज मैं बहुत ही tasty सा एकदम सुपाच्य और बहुत ही स्पाइसी सा आज खिचड़ी बना के दिखा रही एकदम सिंपल सिंपल तरीके से वो भी। मात्र आप एक सीटी में ये पूरा खिचड़ी बना के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए आठ से दस मिनट में ये रेडी हो जाएगा बन के। तो चलिए यहाँ जो बनाने के लिए मटेरियल लगेगा, पहले मैं वो दिखा देती हूँ। यहाँ मैं ले रही हूँ गोभी, प्याज बारीक कटी हुई, हरी मिर्च आलू बारीक कटी हुई, मटर, धनिया की पत्ती, गाजर, ये सारे सब्ज़ी है जो कि हम इसमें मिलाएँगे। उसके बाद से लहसुन आदि, हरी मिर्च सब कुछ है। तो चलिए हम चलते हैं अगला प्रोसेस पे। तो सबसे पहले यहाँ कढ़ाई गर्म हो चुका था, उसमें तेल डाल लेते हैं तीन से चार चम्मच। उसके बाद से जीरा डालिए। जब जीरा हमारा चटक जाए तो उसमें डालते हैं प्याज, जो रफली कट किया हुआ था प्याज। प्याज डालते हैं। उसके बाद से यहीं पे डालेंगे गोभी। तो दोनों को साथ में फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। और ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इस सब का कच्चापन निकल जाए सारे सब्जियों का, बस इतना ही फ्राई करना है। तो इसलिए अब जैसे ही एक मिनट हो जाए, प्याज और गोभी हमारा दोनों एक साथ यहाँ फ्राई हम कर रहे हैं। तो ये देखिए एकदम डार्क हो गया है ना, प्याज का भी कलर और गोभी का भी। तो अब यहीं पे ऐड करेंगे आलू, जो कि आलू एकदम बारीक कट किया हुआ है। तो आलू मिला देते हैं और यहीं पे सारा सब्ज़ी एक करके हम मिलाते जाएँगे। उसके बाद से यहाँ मिला देती हूँ मटर। तो ये मार्केट वाली फ्रेश मटर है। तो उसके बाद से इसको मिला देते हैं अच्छे से और मटर मिलाने के बाद यहाँ मिला दूँगी गाजर, जो कि एकदम बारीक कटी हुई है ये भी। सबको मिला देते हैं, सबको एक एक करके मिला देते हैं सारे वेजिटेबल को। उसके बाद से यहाँ सबको अच्छे से मिला देते हैं एक दूसरे में। तो ये देखिए, सबको मिलाने के बाद यहाँ डालते हैं नमक। तो नमक मैं यहाँ एक चम्मच डाल रही हूँ, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। उसके बाद से सबको मिला के और ढक के इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं, क्योंकि मटर पकने में टाइम लगेगा। तो पाँच मिनट के लिए हमारा ये मटर और जितने भी इसमें वेजिटेबल है कढ़ाई में सब अच्छे से मेल्ट हो जाएँगे। गैस का फ्लेम कम करके पकाइए। तब हम चलते हैं अगला स्टेप पे। तो खिचड़ी बनाने के लिए यहाँ मैं ले रही हूँ मूंग की दाल और चावल। तो ये अरवा वाला चावल है और जिस कटोरी से मैं चावल ले रही हूँ एक कटोरी, उसी कटोरी से मैं एक कटोरी दाल ले दाल यूज़ कर रही हूँ। दोनों का मेजरमेंट मैं बराबर रख रही हूँ यहाँ पे। उसके बाद से यहाँ दाल और चावल को एक में मिला देते हैं और दोनों को दो तीन वाश धो लेते हैं अच्छे पान, पानी से। तो ये देखिए मैं वाश कर लेती हूँ। उसके बाद से दो तीन पानी धोने के बाद से ये चलिए देखिए कितना अच्छा से एकदम फ्रेश चावल हो गया। अब हम चलते हैं आगे। तब हम चावल को धो के अब इसको अच्छे से पानी निथार के अलग बर्तन में रख लेते हैं।
तो ये देखिए तो हमारा चावल इधर रेडी हो गया। अब हम चलते हैं गैस की ओर। तो गैस पे मैं यहाँ कुकर में बना रही हूँ, तो बड़ा वाला कुकर चढ़ाइए क्योंकि सारे सब्जी और चावल जब हम जाएँगे तो उसको थोड़ा सा फैलने के लिए जगह चाहिए। तो मैं यहाँ गैस पे बना रही, सॉरी यहाँ बड़े वाले कुकर का यूज कर रही हूँ। तो आप जो भी बर्तन में लीजिए, बस तो बर्तन बड़ा होना चाहिए। तो उसके बाद से इसमें मैं डाल देती हूँ चावल और दाल जो कि धोया हुआ था। उसके बाद से पानी, तो पानी इसका दो लेयर ऊपर रहना चाहिए, मतलब जितना हमारा नीचे चावल दाल बैठा है उससे दो लेयर पानी ऊपर रहना चाहिए। उसके बाद से इसमें डाल रहे हैं हल्दी और नमक। तो नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमने अभी सब्जी में भी नमक मिलाया था तो उसके अनुसार डालिएगा। दोनों मिला के अभी ढक के रख देते हैं। गैस का फ्लेम एकदम कम है, अभी हम कुकर का ढक्कन नहीं कवर किए हैं। तब हम चलते हैं आगे। तो यहाँ देखते हैं सब्जी के लिए। तो ये देखिए सब्जी का हम जैसे ही ढक्कन हटाए एकदम अच्छा सा ये मैं मटर आपको हाथ पे ऐसे चेक करने के लिए मटर को ऐसे मसल के देखिए एकदम अच्छा सा पाँच मिनट में बहुत ही अच्छा सा स्टीम से ये पक चुका है। तो ये मुझे फिफ्टी परसेंट ही पका हुआ चाहिए था सब्जी। उसके बाद से मैं डायरेक्ट जो मैं कुकर में चावल और दाल मिला के रखे थे उसमें इसको सारे सब्जी को ऐड कर देते हैं। आज बहुत ही अच्छा सा एकदम स्पाइसी सा खिचड़ी वेजिटेबल वाला बन के एकदम रेडी होगा और भी बहुत कम टाइम में। तो उसके बाद से यहाँ डाल रहे हैं पानी। तो जितना पानी चाहिए आपको, जैसा थिकनेस चाहिए खिचड़ी का वैसा रखें। फिर अभी बाद में और जाएगा। तो मैं यहाँ एक गिलास और पानी ऐड किए। उसके बाद से यहाँ सीटी लगाते हैं और इसको बस एक सीटी आने के लिए छोड़ देते हैं। तो एक सीटी में मेरा यहाँ पूरा खिचड़ी बन के रेडी हो गया। बाकी ये कुकर पे डिपेंड करता है कि सबके यहाँ अलग-अलग कुकर है और गैस, तो उसके अनुसार तो आपके यहाँ मतलब कितना में होता है वो आप टेस्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ मेरा एक सीटी में रेडी हो जाएगा। जब तक हमारा सीटी ले रहा है तब तक हम चलते हैं अगला प्रोसेस पर। तो यहाँ मैं एक तरफ गैस पे तड़का पैन चढ़ा देते हैं, उसमें डालते हैं तीन से चार चम्मच तेल, सरसों का तेल। तेल जब गर्म हो जाए तो उसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च, उससे पहले साबुत जीरा। जब जीरा चटक जाए तो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कट किया हुआ लहसुन और बारीक कट किया हुआ अदरक। अगर आपसे अदरक बारीक नहीं कट करे तो आप इसे कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। आप दोनों प्रोसेस यूज कर सकते हैं, जो आपको सुविधा लगे। तो यहाँ मैं कद्दूकस कर दी थी अदरक को। उसके बाद से लास्ट में यहाँ ऐड करेंगे कढ़ी पत्ता, जो कि बहुत ज़्यादा ऑप्शनल है। इसमें कढ़ी पत्ता से जो हमारा खिचड़ी का फ्लेवर है वो बहुत ही ज़्यादा एकदम निखर के आएगा, एकदम tasty लगता है और देखने में भी उसका लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है।
ये सबको दो से तीन मिनट के लिए गैस का फ्लेम हाई करके हम पकने देंगे। जब हमारा लहसुन और अदरक अच्छे से पक जाए तो लास्ट में मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ काश्मीरी लाल मिर्च, ये कलर के लिए है। तो चलिए हमारा तड़का एकदम बन के उधर रेडी हो गया है। अब यहाँ खिचड़ी हमारे एक सीटी में देखिए कितना अच्छा से एकदम सॉफ्ट रेडी हुआ है बन के, सारे चावल भी खड़े हैं और सारे वेजिटेबल भी हमारे खड़े खड़े हैं। तो खिचड़ी बनाने का सबसे परफेक्ट तरीका जो है वो यही है कि सारे चीज़ इसमें खड़े दिखे, चावल भी और सारे वेजिटेबल भी। तो यहाँ गैस का फ्लेम कम करके हम कुकर को और चढ़ाते हैं और पानी डालते हैं जैसा थिकनेस चाहिए उसके अनुसार। अब इसको अच्छे से मिला देते हैं, हल्के हल्के हाथों से मिलाना है ताकि इसका जो वेजिटेबल है वो टूटे ना, बस ऊपर नीचे करके मिला देना है एक बार। तो ये देखिए सबको मिला दिए हैं। अब यहाँ लास्ट में जो बचा हमारा तड़का, तो इसको हम लगाते हैं तड़का। तो ये देखिए तड़का जाते हैं कितना अच्छा खिचड़ी का लुक हो गया, एकदम कलरफुल स्पाइसी स्पाइसी दिख रहा है ना। तो बन गया रेडी। तो ये हो गया हमारा फाइनली अभी खिचड़ी बन के रेडी हुआ। अभी थोड़ा सा टचअप देना बाकी है फ्रेंड्स, तो इसको मैं फाइनल टच देती हूँ। तो यहाँ मैं फाइनल के लिए धनिया का पत्ता ऐड करती हूँ। तब जाके आप देखिए खिचड़ी में एकदम चार चाँद आ गया, क्योंकि धनिया की पत्ती का खुशबू ही इतना ज़्यादा अच्छा होता है कि किसी भी सब्जी में आप डालिए, किसी भी चीज़ में ऐड कीजिए, उसका फ्लेवर ही वो दुगना कर देता है और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है ना। तो फाइनली हमारा ये खिचड़ी बनके रेडी हो गई। बहुत ही अच्छा सा खिचड़ी और बहुत ही कम टाइम में आप इसे बना के रेडी कर सकते हैं। तो ये देखिए कितना कलरफुल सारे सब्जी हमारे खड़े के खड़े दिख रहे हैं। तो ये बन के एकदम रेडी हो गया। तो ये रहा फाइनली हमारा ये खिचड़ी एकदम बन बन के रेडी हो गया। और ये है सैटरडे का, तो मैं हर सैटरडे अपने घर में ये स्पाइसी और tasty सा खिचड़ी बनाती हूँ, क्योंकि मेरे फैमिली को ये बहुत पसंद है। तो आप भी मेरे इस ट्रिक को फॉलो करके ये स्पाइसी एकदम वेजिटेबल मिक्स वाला खिचड़ी बनाइए, जो कि बहुत ही अच्छा लगेगा। और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। और कैसा बना है ये खिचड़ी, आपको कैसी लगी कमेंट करके प्लीज़ बताइएगा, ताकि मुझे समझ में आ सके कि हाँ कैसा लगा है, किन किन लोगों ने मेरा ये वीडियो देख रहा है, सॉरी देखे हैं। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में ऐसे ही एक नए रेसिपी के साथ दोस्तों, फिर मिलती हूँ। तो आप लोग प्लीज़ अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।